नमस्कार दोस्तों स्वागत अब सभी का आज इस वीडियो में हम बात करेंगे मुख्य मंतरी सीखो कमाओ योजना मद्यपदेश की गौर्मेंट के द्वारा ये योजना चलाई गई है जो की स्किल डेवलोमेंट के लिए काफी बहतरीन कदम है तो आज इस वीडियो में हम द देखने के लिए पर हमारी प्लेलिस को जुरूर चेक करिएगा चलिए शुरुआत करते हैं देखे दोस्तों मद्यपदेश के स्टेट कैबिनेट ने अभी एक मुख्य मंतरी सीखो कमाओ योजना को एप्रूवल दे दिया है जो की एक नई स्कीम है इंगलिश में चीफ में इस स्टेट में अन एंप्लॉइटी यूथ है तो जो स्टेट में अनेंप्लॉइड है इस बिचारे के पास नोकरी नहीं है उसको उप्रूचुनुटिस प्रूवाइट करना इसका एक एम है इसमें होगा क्या इंडिवीजोल को नसेस्री स्किल्स और नॉलेज जो है वो द skills सिखाए जाएंगी knowledge दिया जाएगा ताकि वो employable बने वो आगे जाके किसी company में या कहीं पर पर जाके employment कर सकें नोकरी कर सकें और उनके लिए एक income का जो साधन है वो generate हो यहाँ पर 700 ऐसे काम है जिनके ओपर training दी जाएगी तो 700 ऐसे अलग अलग sectors होंगे जहाँ पर मुख्यमंतरी सीखो कमा योजना के तहट training जो है यंग्स्टर को दी जाएगी इन 700 सेक्टर में से कुछ sectors हैं engineering, hotel management, tourism, travel, hospital services, ITI, software development, banking, insurance, accounting, charter accountancy, financial services, industries और MSME सेक्टर अब क्योंकि यहाँ पर wide range of options हैं 700 से जादा अलग अलग sectors हैं तो जो यंग्स्टर है वो अपने interest के साफ़ से जिसमें भी उसको इसको इंटरस्ट हो उस field को चूज कर सकता है अब यहाँ सवाल आता है कि कौन-कौन सा यंग्स्टर जो है कौन सा यूद जो है वो स्कीम में अपना आपको इंडरोल कर सकता है तो यह तो उसने 12th कर ली हो या ITI हो या graduate है या post graduate है तो जहाँ रखिए बार में से पहले मतल़ जासे किसी ने अगर 10 ही करी हुई है तो वो ITI होनी चीए graduation होनी चीए post graduation होनी चीए यह जो बच्चे है इस परकार के जो यंग्स्टर ने 12th की है graduate है post graduate है यह eligible है इस स्कीम में अपने आपको इंडरोल करने के लिए जितने भी लोग इसमें participate करेंगे उनको उनकी educational qualification के हिसाब से monthly stipend भी दिया जाएगा यानि उन्हें पै पर महीना दिया जाएगा अगर आपके पड़ डिपलोमा है कोई तो 9000 प्या higher degree है जैसे graduation होगी post graduation होगी 10,000 रुपीज पर मन 10,000 महीने का आप वो दिया जाएगा तो इस हिसाब से आपको stipend जो है वो मिलने वाला है वो सारे सारे institution जो इस skill training को provide करेंगे youngsters को वो साथ जून से जो registration है उसको start कर देंगे और यह registration जून पंदरा तक रहेगी यानि साथ जून से लेके तो पंदरा जून तक कोई अपने आपको इसमें इन्रोल करना चाहता है तो वो कर सकता है इस पूरे की पूरी स्कीम की smooth implementation के लिए मद्य प्रदेश गौर्मेंट ने यूवा स्कील्स को सीखेंगे उनके साथ एक online contract already sign कर लिया है यह पूरी की पूरी process expected है कि 31 जुलाई तक complete हो जाएगी और एक अगस्य से जो यंग स्टेर है वो अपनी training करने शुरू कर देंगे मुख्यमंतरी सीखो कमा योजना के साथ सार मद्य प्रदेश की जो government है वो self employment opportunities को generate करने self employment opportunities regular employment days जो है वो हर मंत organize के जाते हैं मद्य प्रदेश में जहां पे loans दिये जाते हैं self employment के लिए अभी तक approximately धाई लाख युवा हैं जिनको ये loans मिल चुके हैं ये सरकार का आंकड़ा है यहां पे loan के देने का मतलब हुआ कि मानलो जैसे ये x वेक्ती है इसको मान लीजी अप में जब भी organize होगा तो वहां पर जाएगा अपना जो idea है वो रखेगा अगर पसंद आएगा तो उसको उसे साब से फिर loan दिया जाएगा उस loan के मात्यम से फिर ये अपना business जो है वो start कर सकता है और अपने आपको self employed बना सकता है अब क्योंकि ये loan है तो loan चुकाना उसके उपर इंटरस्ट भी लगता है लेकिन मद्यपरदेश की गौर्मेंट जो है ये guarantee रही है support कर रही है इस चीज़ को इसलिए यहाँ पर इंटरस्ट में subsidies भी इंक्लूड है तो loans के उपर जो इंटरस्ट लगेगा तो उसके उपर भी subsidies मिलेंगी तो ये multifaceted approach है मद्यपर करने के लिए ये state का यानि मद्यपरदे state का जो youth है उसके जो entrepreneurial ambitions है कि अगर कोई यंग्स्टर जो है वो entrepreneur बनना चाहता है ambitious है वो तो उसको मदद करना है उसको उसके जो journey है उसमें साथ देना है जब तक वो entrepreneur नहीं बन जाता है जब तक वो self-employed नहीं बन जाता है तो यह है मुख्यमंतरी सीखो कमावयोजना basically यहां पर एक ऐसी scheme है जहां पर युवा प्रतिस्थान है वहां पर यंग्स्टर आएं मद्यपदेश की government ने स्टार्ट किया है और इससे लेट जित्में भी important facts से हमने कवर किया अगर आपको वीडियो अच्छे लगी हो तो like करेगा शेयर करेगा पॉलिटिस्ट एक को देखने के लिए एक बार हमारी playlist को जुरू चेक करेगा अगर आपको मेरे पराणे में कोई